दोस्तों थंबनेल देख के तो आप समझ ही चुके होंगे कि आज का वीडियो ये किस टॉपिक के ऊपर है। हालांकि हमने इसी टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है जो कि सबसे पॉपुलर वीडियो हुआ है, जिसमें आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है। तो फिर भी जो है कई भाई नए जुड़े हैं अपने चैनल के साथ, उन्होंने चैनल को अभी सब्सक्राइब किया है या कोई हमारा लेटेस्ट वीडियो देखा है तो शायद उनको नहीं पता है, तो इसलिए ऐसे क्वेश्चन कर रहे हैं। अब क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि कभी भी हम अगर योनो रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ पे हमें already enable internet banking facility का ऐसा कुछ मैसेज आता है, यानी कि वहाँ पे हमें इंटरनेट बैंकिंग क्रिएट नहीं करने देता है। जैसे कि हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं, हमने योनो ओपन किया और रजिस्ट्रेशन के लिए हमें कहाँ जाना होता है ये सबको पता है, क्योंकि मैं इंटरनेट बैंकिंग के ऊपर कई सारे वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें हमने योनो के थ्रू, ऑनलाइन एसबीआई के थ्रू, योनो लाइट के थ्रू सारे मेथड बताए हुए हैं कि आप कैसे कैसे इंटरनेट बैंकिंग बना सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, देखिए हम सबसे पहले यहाँ पे बीच वाले ऑप्शन पे जाते हैं एग्जिटिंग कस्टमर पे, और इस पे जाने के बाद यहाँ पे हम चाहे तो register with my ATM card के साथ चले जाएं और चाहे रजिस्टर विद अकाउंट डिटेल के साथ में चले जाएं। यहाँ पे दोनों में डिफरेंस ये है, बीच वाले ऑप्शन पे अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे आपके पास एटीएम कार्ड होना चाहिए, तब आपको यहाँ पे ब्रांच विजिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और खुद से यूजर नेम पासवर्ड क्रिएट कर सकेंगे। लास्ट वाला ऑप्शन जो रजिस्टर विद अकाउंट डिटेल है, इसमें आपको ब्रांच में विजिट करना पड़ता है, लेकिन ये मेथड जो है वो बिना एटीएम कार्ड के इंटरनेट बैंकिंग क्रिएट करने का है। अगर एटीएम कार्ड जिन लोगों के पास नहीं है तो वो जो है बिना एटीएम कार्ड के इंटरनेट बैंकिंग क्रिएट कर सकते हैं। इन सारे टॉपिकों पे हमने वीडियो बना रखे हैं। तो यहाँ पे हम कोई भी ऑप्शन ले लेते हैं क्योंकि एरर दोनों में सेम ही देखने को मिलेगा। हम register with my ATM card पे जाते हैं, यहाँ पे अपने अकाउंट का सीआईएफ नंबर डालेंगे और नीचे अकाउंट नंबर डालेंगे। कई भाई ये भी क्वेश्चन करते हैं कि सीआईएफ कहाँ से मिलेगा, तो हमने हर एक वीडियो में बताया हुआ है कि सीआईएफ नंबर आपको अपने पासबुक पे मिलेगा। सबसे पहले ऊपर देखिए सीआईएफ नंबर रहता है, उसके जस्ट नीचे आपका अकाउंट नंबर रहता है, तो वो सीआईएफ नंबर और अकाउंट नंबर हमें यहाँ पे एंटर कर देना है। तो जैसा कि आपको दिख रहा है, हमने ऊपर जो है सीआईएफ नंबर दे दिया है, नीचे अकाउंट नंबर दे दिया है। इसके बाद जो हम सबमिट पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैसेज दिख रहा होगा, customer is already enable for internet banking. तो यहाँ पे इसके कहने का मतलब आपने इंटरनेट बैंकिंग जो है पहले से ही बना रखी है, आपको दोबारा से यहाँ पे नहीं बनाने देगा। अब यहाँ पे काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमें पता ही नहीं हमने कौन सा यूजर नेम बनाया है, हमारे पास है ही नहीं, तो इसका जो है सॉल्यूशन क्या है, तो इसके बारे में ही हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ओके कर देंगे। तो यहाँ पे अब आपको कुछ नहीं करना है, बैक आ जाइए, क्योंकि यहाँ पे इस एप्लीकेशन के थ्रू आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अपने प्ले स्टोर पर चले जाइए, एसबीआई का ऑफिशियल ऐप है योनो लाइट एसबीआई, उसे डाउनलोड कर लीजिए। उसे डाउनलोड करके मैंने रखा हुआ है, ये देखिए आपको इस तरीके से दिखेगा। इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और इसे ओपन कर लीजिए। जब इसे ओपन करेंगे तो इसका डैशबोर्ड जो है कुछ इस तरीके से आएगा। तो इसे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे।
और प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड पूछेगा, तो आप कहेंगे कि हमारे पास तो यूजर नेम पासवर्ड है ही नहीं, तो हम लॉगिन कहाँ से करें। तो देखिए नीचे आ रहा है एक link, click here to login, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको यूजर नेम पासवर्ड फिर से मांग रहा है, लेकिन उसके नीचे लॉगिन है, लॉगिन के नीचे देखिए फॉरवर्ड लॉगिन पासवर्ड का लिंक एक आ रहा है, तो इस पर फॉरवर्ड लॉगिन पासवर्ड वाले लिंक पे हमें क्लिक कर लेना है। जब इस पर क्लिक करेंगे न्यू विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ पे जो है आपको पासवर्ड फॉरवर्ड करने के लिए बताया जा रहा है। तो यहाँ पे एक, इसके ऊपर एक बार टैप करेंगे तो यहाँ पे जो है और ऑप्शन ओपन होके आएंगे, जहाँ पे दूसरा नंबर आपको सिलेक्ट करना है फॉरवर्ड यूजर नेम का। अब देखिए यहाँ पे फॉरवर्ड यूजर नेम आ गया है। अब यहाँ पे हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल आपसे पूछी जाएगी, जैसे कि यहाँ पे सी I F number जो अभी आपको मैंने डाल के दिखाया था, उसके बाद कंट्री, उसके बाद जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पूछ रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा गौर करना, I N B registered mobile number आपसे पूछ रहा है। कभी कभी क्या होता है, कई भाई क्या करते हैं, मोबाइल नंबर अपना अकाउंट में चेंज करा लेते हैं, तो वो समझते हैं कि हमारा यही वाला नंबर है जो भी प्रेजेंट में अकाउंट में लगा हुआ है। तो हम आपका यहाँ पे डाउट थोड़ा क्लियर कर दें। इंटरनेट बैंकिंग जिस टाइम आपने ली थी उस टाइम आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड था वो ही नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। अगर आपने प्रेजेंट में चेंज करा रखा है तो वो मोबाइल नंबर यहाँ पे इनवैलिड बताएगा, तो आपका प्रोसेस यहाँ पे आगे नहीं बढ़ने देगा। तो इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है कि इंटरनेट बैंकिंग में जो भी मोबाइल नंबर आपका था फर्स्ट टाइम जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था, वो ही नंबर आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराना है। आप कई भाई ऐसा भी कह सकते हैं कि हमारे पास तो वो मोबाइल नंबर है ही नहीं या वो गुम हो गया है, तो देखिए उसके लिए यहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते हैं। उसके लिए बस आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि आप ब्रांच में जाइए और इस वाले यूजर नेम को जो है ब्लॉक करा दीजिए। ब्लॉक कराने के बाद आप नए सिरे से जो है अपना इंटरनेट बैंकिंग क्रिएट करेंगे, तब जाके आपका नया वाला नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगा। क्योंकि मोबाइल नंबर चेंज भी आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास पुराना वाला पहले होगा, क्योंकि इंटरनेट बैंकिंग जब आप लॉगिन करेंगे तो उस पर ही ओटीपी आएगा जो आपका पिछली बार लगा हुआ था। उम्मीद करूंगा ये सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए ये सारी डिटेल हम जो आपको फिल करके दिखा दे रहे हैं। ये सारी डिटेल आप एक बार वेरीफाई कर लीजिए, कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं कर रहे हैं। इसके बाद जो है सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए जैसे ही आपकी सारी डिटेल मैच हुई है, आपके पास एक ओटीपी भेज दिया गया है, लेकिन ये ओटीपी उसी नंबर पे गया है जो आपका इंटरनेट बैंकिंग में रजिस्टर्ड था और जो अभी अभी आपने यहाँ पे फिल किया था। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अगर किसी कारण से ओटीपी आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पे click here to resend the OTP का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप दोबारा से ओटीपी ले सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर लेते हैं और कंफर्म पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं आप हमारा यूजर नेम जो भी है वो यहाँ पे इसने हमें उठा के दे दिया है कि हमारा यूजर नेम क्या है। और आपके मोबाइल पे भी जो एक मैसेज आ गया होगा, मोबाइल पे भी मैसेज मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से आपके पास आ जाएगा।
देखिए ये नीचे वाला अभी अभी आया है, जहाँ पे कुछ डिजिट में हमको यूजर नेम दिखा रहा है दस इकतीस पैंसठ छियासठ तीन। आपने फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन किया हो या इंटरनेट बैंकिंग को यूज करते हो और फिर भी भूल गए हो, किसी भी तरीके से कोई भी प्रॉब्लम हो, अगर आपके पास यूजर नेम नहीं है तो इस तरीके से आप अपना यूजर नेम यहाँ से ले सकते हैं। अब आपको दोबारा से होम पेज पे आ जाना है और यहाँ पे दोबारा से जाना है फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड पे, क्योंकि आपके पास अभी पासवर्ड नहीं है, केवल यूजर नेम आपको मिला है। पासवर्ड कैसे लेंगे वो भी हम आपको इसी वीडियो में बता दे रहे हैं। हालांकि मैंने इस पर जो है पहले भी वीडियो बनाए हुए हैं, लेकिन फिर भी बहुत लोग कमेंट कर रहे थे, तो इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है। अब देखिए यहाँ पे फॉरगेट माई लॉगिन पासवर्ड आ रहा है, बाई डिफॉल्ट में इसे रहने देंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पे आपको यूजर नेम देना है, अकाउंट नंबर देना है, कंट्री सिलेक्ट करनी है, फिर से मोबाइल नंबर देना है, डेट ऑफ बर्थ देनी है और कैप्चा देना है। तो चलिए ये डिटेल भी हम फिल करके दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे आपको यूजर नेम वही देना जो अभी अभी आपको जो है एसएमएस के थ्रू मिला हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यूजर नेम सबसे पहले दिया है, उसके बाद अकाउंट नंबर, उसके बाद कंट्री और उसके बाद जो भी इंटरनेट बैंकिंग में हमारा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो नंबर डाल दिया है और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद जो कैप्चा आ रहा है वो फिल कर दिया है। सारी डिटेल आपको बारीकी से चेक कर लेनी है, कोई भी मिसिंग ना होनी चाहिए। इसके बाद अब आपको यहाँ पे सबमिट करना है और सबमिट करते ही देखिए आपके पास एक ओटीपी भेज दिया गया है। जो नंबर आपने डाला है उसी नंबर को आप चेक कीजिए, उस पर ओटीपी आपके पास आ चुका होगा। ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे और कंफर्म पे क्लिक करने के बाद देखिए अब आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे भी थोड़ा गौर से समझ लेना क्योंकि हमारा वीडियो जरूर लंबा होता है लेकिन जानकारी आपको पूरी मिलती है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। इन तीनों मेथड के थ्रू आप अपना पासवर्ड बना सकते हैं। सबसे पहला है, अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो उसकी डिटेल से आप जो है यहाँ पे बना सकते हैं। दूसरा यहाँ पे आता है प्रोफाइल पासवर्ड का। आपको पता है, अगर आपने हमारे पीछे वीडियो देखे होंगे कि इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड बनाने के बाद एक प्रोफाइल पासवर्ड बनता है, जिसके थ्रू हम अगर एप्लीकेशन लॉगिन करने के बाद कोई काम करते हैं तो जगह जगह पे ये हमसे मांगा जाता है। तो वो प्रोफाइल पासवर्ड अगर आपके पास है तब भी आप अपने खुद से सेल्फ जो है ऐसे पासवर्ड को दोबारा बना सकते हैं। अगर इन दोनों में से आपके पास कोई भी एक भी ऑप्शन उपलब्ध नहीं है तो सबसे नीचे आपको मिलता है reset your login password with branch activation. इसमें आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा। ध्यान से सुन लीजिए, लास्ट वाला ऑप्शन अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो इसमें आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा। अगर आपके पास एटीएम कार्ड या प्रोफाइल पासवर्ड है तो आपको ब्रांच विजिट नहीं करना पड़ेगा। और जाहिर सी बात है, अगर आप यूजर नेम भूल चुके हैं तो हो सकता है आपके पास प्रोफाइल पासवर्ड भी ना हो। कई भाइयों ने हो सकता है प्रोफाइल पासवर्ड बनाया ही ना हो। तो यहाँ पे सबसे ईजी ऑप्शन मिलता है एटीएम कार्ड वाला, जो सबसे ऊपर है। और जिन लोगों के पास दो में से कोई भी ऑप्शन नहीं तो वो नीचे वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे वाले पे सिलेक्ट करके सबमिट करेंगे और सबमिट करते ही उनको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, जिस रेफरेंस नंबर को लेके वो ब्रांच में जाएंगे, ब्रांच से एक्टिवेट कर दिया जाएगा और वो अपना जैसे ही यूजर नेम डाल के लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे उनको पासवर्ड बनाने का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं वो भी प्रोसेस अगले किसी वीडियो में आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पे एटीएम कार्ड के थ्रू हम समझ लेते हैं कि कैसे हम पासवर्ड को दोबारा से बना सकते हैं। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे सबसे पहले वाले ऑप्शन को और इसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से विंडो आपके सामने आएगी, जहाँ पे आपसे आपका कार्ड नंबर पूछा जा रहा है, एक्सपायरी डेट पूछी जा रही है और पिन नंबर पूछा जा रहा है। ये सारी डिटेल आपको फिल कर देनी है आपके एटीएम कार्ड की। तो यहाँ पे चलिए हम सारी डिटेल डाले दे रहे हैं। तो आप यहाँ पे गौर से देख सकते हैं, हमने जो है कार्ड नंबर डाल दिया, एक्सपायरी डेट डाल दिया और एटीएम का पिन नंबर डाल दिया। उसके नीचे एटीएम कार्ड होल्डर जो नेम है वो डाल दिया और जो कैप्चा आ रहा है उसे डाल दिया। ये सारी डिटेल जो है फिल करने के बाद आपको करना है पे पे क्लिक। पे पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे घबराना मत, आपके खाते से पैसा नहीं कटेगा, ये केवल वेरिफिकेशन करेगा कि ये कार्ड आपका ही है या किसी दूसरे का है। अब देखिए यहाँ पे आपके सामने साफ साफ आ गया है enter new login password, confirm new login password. यहाँ पे अब आपको अपना एक पासवर्ड जो है बना लेना है। अब पासवर्ड कैसे बनाना है ये देखिए नीचे दिया हुआ है और मैं आपको डिस्प्ले पे भी शो कर रहा हूँ साइड से, आप देख सकते हैं। पहला लेटर आपको कैपिटल देना है, उसके बाद जो है स्मॉल में देना है और उसके बाद जो है एक स्पेशल कैरेक्टर देना है, उसके बाद कुछ अंक देने हैं। यहाँ पे मिक्स पासवर्ड आपको बनाना है। तो चलिए हम एक पासवर्ड जो है यहाँ पे फटाफट से जो है बना ले रहे हैं और मिनिमम आप यहाँ पे 8 कैरेक्टर का पासवर्ड बनाएंगे, मैक्सिमम जो है 20 कैरेक्टर का बनाएंगे, इससे कम या ज़्यादा का नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक पासवर्ड बना लिया है और नीचे भी डाल दिया है कन्फर्म वाले और बॉक्स में, ये दोनों बॉक्सों में आपको सेम पासवर्ड रखना है और इसके बाद जो सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर आपके सामने एक मैसेज आ गया, देखिए your login password has been reset successfully. आपका पासवर्ड भी जो है यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। अब आपके पास यूजर नेम भी हो चुका है और पासवर्ड भी हो चुका है। चलिए अब चलते हैं हम अपने योनो ऐप के अंदर और देखते हैं वहाँ पे अभी हमें लॉगिन करने दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो देखिए हम योनो के होम पेज पे आ गए हैं, जहाँ पे आपको नीचे तीन ऑप्शन मिलेंगे, new to SBI, existing customer. तो हमें जाना है एग्जिस्टिंग कस्टमर यानी बीच वाले लिंक पे। इस पे जब हम जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको फिर से तीन ऑप्शन मिलेंगे, जहाँ पे हमको सबसे पहले दिख रहा है login using internet banking ID, यानी कि हमारे पास इंटरनेट बैंकिंग की यूजर आईडी है तो हम लॉगिन वाले पे पहले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे और इस पे क्लिक करते ही यहाँ पे येस नो पूछेगा, यहाँ पे येस कर देंगे। यस करने के बाद जो है यहाँ पे देखिए यूजर नेम और पासवर्ड पूछ रहा है। यहाँ पे यूजर नेम अभी हमने फॉरवर्ड कर लिया, हमारे पास आ चुका है। पासवर्ड अभी अभी हमने बना लिया है, वो भी हमारे पास आ चुका है। नीचे है रेफरल कोड, रेफरल कोड में साइड से आपको नंबर दिख रहा है, ये वाला रेफरल कोड में आपको नंबर डाल देना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमने रेफरल कोड दे रखा है, वो वाला रेफरल कोड आपको इसमें डाल देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यूजर नेम डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया और नीचे रेफरल कोड एंटर कर दिया है। रेफरल कोड आपको डिस्प्ले पे शो हो रहा है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमने दे दिया है। आप ये वाला रेफरल कोड यहाँ पे डालेंगे और इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से विंडो आ जाएगी, जहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है सेट your user name, क्योंकि जो अभी आपका यूजर नेम है वो टेम्परेरी था, अब आपको यहाँ पे अपना दूसरा यूजर नेम बनाना है। अब यहाँ पे भी थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा, इसीलिए मैं कह रहा हूँ वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना। अब यहाँ पे आपको सेट और यूजर नेम का ऑप्शन क्यों मिला, क्योंकि ये हमें जो यूजर नेम मिला था अभी वो केवल अंकों में था।
अगर आपने एक बार भी जो है उसमें लॉगिन कर लिया होगा योनो ऐप के अंदर तो आपको यहाँ पे ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। ये ऑप्शन आपको तभी मिलेगा जब आपने एक बार भी लॉगिन नहीं कर पाया हो, केवल आपने यूजर नेम क्रिएट कर लिया हो और उसके आगे का स्टेप कोई भी आपने कंप्लीट नहीं कर पाया होगा, तभी आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। अगर आपने फर्स्ट टाइम किसी भी तरीके से लॉगिन भी कर रखा होगा तो आपको यहाँ पे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। इससे आगे जो नेक्स्ट करूंगा अभी उसके बाद जो प्रोसेस आपको दिखाएगा बस वही प्रोसेस आपको मिल जाएगा। तो बस डिफरेंस केवल यहाँ पे इतना है। और यहाँ पे पहचान के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आपने एक बार भी लॉगिन नहीं किया होगा तो यहाँ पे जो आपने फॉरगेट किया यूजर नेम वो केवल अंकों में नहीं होगा, उसमें दोनों कैटेगरी का मिक्सिंग होगा। जैसे कि मेरा नाम शिवराम है तो शिवराम वन टू थ्री वगैरह करके कुछ होगा, यानी अंक भी होंगे और लेटर भी होंगे, इस तरीके से मिक्स में होगा। अगर मिक्स वाला यूजर नेम आपको मिलता है समझिए वो परमानेंट यूजर नेम है, और केवल अंकों में मिलता है तो समझिए वो टेम्परेरी यूजर नेम है। अगर टेम्परेरी यूजर नेम होगा तो आपको यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपको नया यूजर नेम क्रिएट करने के लिए बताएगा। इसलिए मैं कह रहा था कि अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी वीडियो में सारा कुछ कवर कर रहा हूं। हालांकि वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आपको जानकारी पूरी मिलने वाली है।
अब यूजर नेम आपको कैसे बनाना है मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा समझाना चाहूँगा। आप अपना नाम बना लें, कुछ भी बना लें, लेकिन किसी दूसरे ने उस नाम से ना बनाया हो। तो यहाँ पे जो है आपको स्पेशल कैरेक्टर वगैरह नहीं देना है, केवल आपको अल्फ़ाबेट नंबर देना है और नंबर एक में देना है। मैं आपको साइड से शो कर रहा हूँ डिस्प्ले पे, आप देख लीजिए। इस तरीके से आपको यूजर नेम बनाना है, क्योंकि यूजर नेम में बहुत से लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं और बहुत सारे कमेंट मुझे इसी बात को लेके आते हैं कि यूजर नेम हम नहीं बना पा रहे हैं। तो यूजर नेम हम आपको बता रहे हैं, चाहे तो स्मॉल ले लीजिए या कैपिटल, यानी कि एक ही कैटेगरी उठानी है। अगर आप स्मॉल में बना रहे हैं तो स्मॉल ही अल्फ़ाबेट नंबर देने हैं और कैपिटल में बना रहे हैं तो आपको कैपिटल ही देने हैं। ऐसा नहीं कि एक जो है आपने कैपिटल कर दिया, एक स्मॉल में कर दिया, तो इस तरीके से आप नहीं बना पाएंगे। तो चलिए हम यूजर नेम एक बना ले रहे हैं। तो देखिए हमने जैसे कि एक यूजर नेम यहाँ पे बनाया है अजय पच्चीस निन्यानवे, आपको दिख रहा होगा मैंने स्मॉल में दिया है और नंबर दिए हैं। अब यहाँ पे नीचे वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आपको ये यूजर नेम ब्लैंक होगा तो यहाँ पे दिखा देगा, ब्लैंक नहीं होगा तो ये मना कर देगा। पच्चीस निन्यानवे मुझे नहीं लेने दे रहा है तो मैं पच्चीस अट्ठानवे कर रहा हूँ और यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग चलेगी और यहाँ पे ये भी मना कर रहा है यूजर नेम not available, यानी कि ये किसी ने बना रखा है, ये भी नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पे कुछ और लगा देते हैं तो ये हमें मिल गया। देखिए यहाँ पे कोई एरर नहीं आया, ये यूजर नेम खाली है। तो यहाँ पे ये यूजर नेम हमारा कंफर्म हो गया। इस तरीके से आपको बनाना है। अब नीचे आपको डालना है अपना पासवर्ड, जो पासवर्ड अभी आपने बनाया है उससे थोड़ा डिफर। यहाँ पे आपको पासवर्ड भी दोबारा बनाना पड़ेगा क्योंकि वो टेम्परेरी पासवर्ड था, अब यहाँ पे आपको नया बनाना पड़ेगा। तो चलिए हम एक पासवर्ड भी बना ले रहे हैं। पासवर्ड मैंने बता ही दिया अभी पीछे आपको कैसे बनाना है। तो यहाँ पे जो हमने पासवर्ड भी बना लिया है। पासवर्ड एक बार मैं आपको फिर से जो है साइड से शो कर रहा हूँ, इस तरीके से आपको बनाना है। एक लेटर कैपिटल देना, उसके बाद स्मॉल देना, उसके बाद स्पेशल कैरेक्टर, उसके बाद नंबर, और मिनिमम एट कैरेक्टर, मैक्सिमम ट्वेंटी कैरेक्टर। तो चलिए अब जो है कंफर्म पे क्लिक करते हैं।
और कंफर्म पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली का मैसेज आ गया है, you have successfully register for internet banking. अब ये आपकी इंटरनेट बैंकिंग जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो गई है, यहाँ पे ओके करेंगे। लेकिन वीडियो अभी और देखना क्योंकि अभी इसमें थोड़ा सा स्टेप बाकी है, नहीं तो आप फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। अभी प्रोफाइल पासवर्ड बनाना बाकी है, एम पिन बनाना बाकी है, तो वो भी मैं आपको पूरा बता दूंगा इस वीडियो में कि आपको एम पिन और प्रोफाइल पासवर्ड भी कैसे बनाना है। तो चलिए यहाँ पे फिर से जाएंगे एग्जाइटिंग कस्टमर पे, लॉगिन करेंगे, यस करेंगे।
अब यहाँ पे आपको जो यूजर नेम देना है वो अभी वाला देना है जो आपने अभी अभी बनाया है। पीछे जो आपको अंकों में मिला था वो आपका खत्म हो गया है क्योंकि वो परमानेंट नहीं था। अब ये वाला आपका परमानेंट हो गया है। और जिन भाइयों को फॉरगेट करने पे इसी तरीके से यूजर नेम मिला है तो उनके पास ये वाला स्टेप नहीं आएगा जो अभी हमने इतने टाइम में करके दिखाया है। उनको सीधा यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड डालेगा और अब जो आगे स्टेप करेंगे वो सबके लिए एक ही रहेगा, चाहे उनके पास परमानेंट यूजर नेम हो या टेम्परेरी यूजर नेम हो। तो आप देख सकते हैं हमने जो अभी अभी बनाया है वही यूजर नेम डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया और रेफरल कोड में मैं फिर डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ, ये वाला रेफरल कोड आपको यहाँ पे एंटर कर देना है।
आप देख सकते हैं यहाँ पे अगले स्टेप की तरफ हम बढ़ चुके हैं, जहाँ पे थोड़ा सा एम पिन के बारे में बताया गया, आप चाहें तो पढ़ लीजिए। हम यहाँ पे सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे सेट न्यू एम पिन के लिए आ गया है। अब यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का जो है एक एम पिन बना लेना है। एम पिन से बेनिफिट क्या है? एम पिन से ये बेनिफिट है कि आपको हर बार जो है यूजर नेम पासवर्ड नहीं डालना पड़ेगा, केवल एम पिन डालेंगे और आपका लॉगिन हो जाया करेगा। तो हमने यहाँ पे सिक्स डिजिट का एम पिन बना लिया है और जो है नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके पास एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे ओटीपी आपके उसी नंबर पे आएगा जो आपका रजिस्टर्ड है। मेरे पास आ गया है, मैं एंटर कर दे रहा हूँ। ओटीपी डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इस तरीके से मैसेज मिल जाएगा कॉन्ग्रेचुलेसन का, you have successfully registered, go to login पे क्लिक करेंगे।
लेकिन अब आप यहाँ पे देखेंगे हमें यूजर नेम पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए इस तरीके से ऑप्शन आ जाएंगे जब भी आप अपने ऐप को ओपन किया करेंगे। तो यहाँ पे login, view balance, quick pay, ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। इन सब पे हमने वीडियो अलग-अलग बना रखे हैं। लॉगिन पे अगर आप क्लिक करेंगे सीधा तो यहाँ पे देखिए सीधा एंटर एम पिन आएगा। अगर आप चाहें तो यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे एम पिन के आगे यूजर आईडी का ऑप्शन दिखा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एम पिन आया करेगा। तो एम पिन आपने यहाँ पे जो भी बनाया है वो एंटर करेंगे
तो आपको कुछ इस तरीके से जो है लॉगिन होके मिल गया। अब आपकी इंटरनेट बैंकिंग बिल्कुल चालू है, लेकिन यहाँ पे अभी एक कमी रह गई है इसमें, वो क्या है, क्योंकि अभी आपको कहीं भी प्रोफाइल पासवर्ड बनाने के लिए नहीं बताया गया है। अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन वगैरह करना चाहेंगे तो आपको वहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड देना पड़ता है। फिर आप मुझे कमेंट करेंगे प्रोफाइल पासवर्ड तो बताया ही नहीं, तो वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा नीचे आएंगे, स्क्रॉल करके सर्विस रिक्वेस्ट का मिलेगा, सर्विस रिक्वेस्ट पे जाएंगे और सर्विस रिक्वेस्ट पे जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे एक मिलेगा एटीएम डेबिट कार्ड का, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको पूछ रहा है enter profile password, confirm profile password, यानी कि आपको नया बनाने के लिए बता रहा है। हमने जो है यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड बना लिया है, दोनों बॉक्सों में आपको सेम डालना है, लेकिन लॉगिन पासवर्ड जो आपका है उससे थोड़ा सा अलग बनाना है, सेम टू सेम नहीं बनाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा हूँ, एक बार फिर से देख लीजिए कि प्रोफाइल पासवर्ड आपको किस कैटेगरी से बनाना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन और आंसर आपको सिलेक्ट करना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए, जो आप इजीली याद रख सकें। मैंने यहाँ पे पेट नेम सेलेक्ट कर लिया है। पेट नेम में आप कुछ भी दे दें, कोई दिक्कत नहीं। मैं आंसर में यहाँ पे अजय दे दे रहा हूँ। भाई ज़रूरी नहीं है कि कुत्ते बिल्ली का ही नाम अजय हो, यहाँ पे आपको केवल याद रखना है, हंसना मत, क्योंकि मैंने पेट नेम सेलेक्ट किया है और मैंने नाम अजय दे दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको यहाँ पे अपने अकाउंट में जो लगा हुआ है मोबाइल नंबर डालना है, दूसरा नहीं डालना है यहाँ पे। और उसके बाद जो है यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ गया, हमारा प्रोफाइल पासवर्ड भी सेट हो गया है। यहाँ पे ओके करेंगे और यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड डालने के लिए आ गया है। यहाँ पे डालें ना डालें वो आपकी इच्छा है, डालेंगे एटीएम से रिलेटेड ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। मैं यहाँ पे नहीं डाल रहा हूँ, ऊपर जो क्रॉस आ रहा है इसे क्रॉस करेंगे। तो हम अपने होम पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे अब हमें जो है कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, क्योंकि हमारी इंटरनेट बैंकिंग जो है पूरी तरीके से क्लियर हो गई है। यहाँ पे आप चाहें तो अपना बैलेंस डायरेक्टली ऊपर से ही देख सकते हैं।
तो उम्मीद करूंगा दोस्तों अब आपके सारे क्वेश्चन दूर हो गए होंगे कि हम अपना यूजर नेम कैसे दोबारा ले सकते हैं, लॉगिन पासवर्ड कैसे दोबारा बना सकते हैं, या प्रोफाइल पासवर्ड कैसे बना सकते हैं, और या जो है हम एमपिन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज जो है कमेंट करके जरूर बताना, और पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर करना। और हमारे चैनल की वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहते हैं, आपको लगता है हमारे चैनल से कुछ सीखने को मिलता है, तो प्लीज जो है चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। साथ में एक बेल आइकन आएगा उसे भी दबा देना, जिससे कि हमारे आगे आने वाले वीडियो आप मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।